आरात माता की गणले मातरम पंडित स्यामा प्रसाद मुखर जी अमर रहे अमर रहे आज डेविज जून पंडित स्यामापसाद जी मुखर जी की पुर्ण्यति थी, पंडित स्यामापसाद मुखर जी का जन्म 6 जुलाई 1901 को गलकत्ता में हुआ था और उनकी पुर्ण्यति थी डेविज जून 1953 को हुई है, पंडित स्यामापसाद मुखर जी का जीवन जो है संगत मुखर जीवन था, हमेशा मानौक देवा को उनका जीवन समर्पित था और 1923 में कश्मीर की जेल में उनकी संदिक दवस्ता में मृत्यू हुई थी और उनकी मृत्यू के लिए उनकी माने पंडित जवानलाल नहरू जो जाज कराने के लिए कहा पर उन्होंने इंकार कर दिया और 2004 में पंडित अडल व्यारी बाजपई की सरकार के समय, पंडित अडल व्यारी बाजपई जी ने उनकी मृत्यू को अठ्या करार दिया था, क्योंकि पंडित स्यामापसाद मुखर जी जी ने अनुच्छे 370 और 35 एक पुर्जोर विरोध किया था और एक विधान, एक जंडा और एक प्रधान का नारा उटका था, क्योंकि उस वक्त कश्मीर में दो प्रधान, दो विधान और दो जंडे का चलन था, जिसके लिए उन्होंने विरोध किया था और उसी विरोध के कारण उनकी हत्या कर दी गई थी और उनके उन्हों ने जो देश के प्रती अपना समर्पन दिया योगदान दिया हमेशा देश सेवा में अपनी लगन दी जो आज भी अनुकरनीय है हम सभी आज इस दोतर पर इस तरकार करते हैं और आज की जो तकालियर अधरणी नरहेंद्र मोदी जी की सरकार है उन्हों ने उनके कारे को पूंड़ता दी धारा 970 और 35 एको समाप्त करते हुए कश्मीर को पूर्ण आजादी का दर्जा दिया हम उसके लिए उनको भी धन्यवाद देते हैं साधुवाद देते हैं बोलिय भारत माता की भारत माता की वन दे वन दे पंडित स्यामा प्रसाद मुखर जी अमर रहें बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का आप सभी आए